Hey guys, welcome back to Invest Mindset. दोस्तों, आप लोगों के लिए आज मैं एक स्पेशल वीडियो लेके आया हूँ, क्योंकि आज हम ये जानने वाले कि आप compounding के power से अमीर कैसे बन सकते हो। लेकिन इसके पहले आप लोगों को मैं एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। एक आदमी एक सिटी में घूमने आता है और उसे वहाँ के लोग बहुत ही महंगे महंगे याच दिखाते हैं कि ये देखो, ये वाला यहाँ के बैंकर का याच है, ये वाला यहाँ के ब्रोकर का याच है और ये वाला यहाँ के insurance agents का है। फिर थोड़ी देर घूमने के बाद वो बंदा बहुत ही इनोसेंटली पूछता है कि ये सब तो ठीक है, लेकिन इन बैंकर और ब्रोकर्स के कस्टमर्स के याच कहाँ है? और ये सवाल सुनते ही वहाँ के लोग हंसने लगते और कहते कि अरे बुद्धू, कस्टमर्स के कोई याच नहीं होते, क्योंकि इनके कस्टमर्स ने कभी इतना पैसा कमाया ही नहीं कि वो अमीर होके कोई याच खरीद सके। अब दोस्तों, ये कहानी मैं फ्रेड शूट की इस book where are the customers yacht से कह रहा हूँ, जो खुद एक स्टॉक ब्रोकर रह चुके हैं, और ये बुक 80 साल पुरानी है, लेकिन इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में आज भी वही चीज़ें होती है जो तब होती थी, क्योंकि इस इंडस्ट्री के बहुत सारे ऐसे सीक्रेट्स हैं जो बैंकर्स, insurance agents और ब्रोकर्स हम मिडिल क्लास लोगों को कभी बताते ही नहीं है, जिससे वो खुद अमीर बनते रहते हैं और मिडिल क्लास लोग ज़िंदगी भर स्ट्रगल करते रह जाते हैं। तो दोस्तों, यही चीज़ आपको आज इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ, क्योंकि स्कूल में फाइनेंशियल एजुकेशन नाम का सब्जेक्ट होता नहीं है, तो बहुत लोग सपने में भी ये सब चीज़ें इमेजिन नहीं कर सकते। तो इसीलिए आज के वीडियो में हम ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम इस power को डिटेल में समझेंगे, क्योंकि पास्ट में मैंने compounding के ऊपर कुछ वीडियोस बनाए थे, लेकिन फिर भी बहुत लोग कमेंट कर रहे थे कि उन्हें इतना क्लियरली समझ नहीं आया। तो इस वीडियो को आप पार्ट टू समझ सकते हो, इससे आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। फिर हम ये जानेंगे कि ये बैंकर, ब्रोकर्स और insurance agents आपसे कौन से राज छुपाते हैं, और फिर फाइनली हम ये जानेंगे कि आप compounding के power से अमीर कैसे बन सकते हो उसे अपने फ़ायदे में यूज़ करके। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि जैसे जैसे हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे तो ये वीडियो इंटरेस्टिंग होता जाएगा और आपको कुछ चौंका देने वाली चीज़ें सीखने मिलेगी। और मैं गारंटी कह सकता हूँ कि इस एक वीडियो से आपकी फाइनेंशियल नॉलेज बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगी, जिससे आप एकदम कॉन्फिडेंट हो जाओगे अपनी financial freedom की जर्नी में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम compounding के कॉन्सेप्ट को शॉर्ट में डिस्कस कर लेते हैं। अब इसका मतलब ये है कि जब आप पैसा invest करते हो तो आपका पैसा और पैसा कमाता है, और वो जो और पैसा होता है वो और ज़्यादा पैसा कमाता है, और इसी तरह ये प्रोसेस काम करता रहता है। अब अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ आई तो मैं इसका एक लाइव एग्जांपल आपको दिखाता हूँ। तो एक क्वेश्चन मैं हमेशा अपने दोस्तों से पूछता हूँ कि अगर आप 10 लाख रुपया किसी stock में invest करते हो जो 26% के रेट से ग्रो होता है, तो 30 साल में आपका इन्वेस्टमेंट कितने रुपए का होना चाहिए? तो दोस्तों, मेजॉरिटी लोग ये कैलकुलेशन अपने दिमाग में इतना ईजिली कर नहीं पाते, तो मैं उनको एक शॉर्टकट बताता हूँ जिसको हम रूल ऑफ 72 कहते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आप 72 को किसी भी रेट ऑफ interest से डिवाइड करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कितने साल में आपका पैसा डबल होगा, और फिर इससे आप मैनुअली अपने दिमाग में ही कैलकुलेशन कर सकते हो कि लॉन्ग टर्म में आपकी वेल्थ कितनी होनी चाहिए। जैसे मान लो अगर आपको एफडी से 7% का interest मिलता है, अब आजकल तो ये भी नहीं मिलता, लेकिन कैलकुलेशन को सिंपल रखने के लिए हम 7% मान लेते हैं, तो इस हिसाब से आपको 72 को 7 से डिवाइड करना है तो आपका आंसर आएगा 10, मतलब 10 साल में आपका पैसा डबल होगा।
या फिर अगर आपको म्यूचुअल फंड से पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल सकता है तो आप सेवेंटी टू को फिफ्टीन से डिवाइड करोगे और आपका आंसर आएगा फाइव, मतलब हर पाँच साल में आपका पैसा यहाँ पे डबल हो रहा है। तो यहाँ पे अगर हम 72 को 26 से डिवाइड करेंगे तो आंसर आता है 2.77। अब हम इसको राउंड ऑफ करके तीन पकड़ लेते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि 26% के रेट से आपका पैसा हर तीन साल में डबल हो रहा है। तो अब आप मैन्युअली कैलकुलेशन कर सकते हो कि तीन साल बाद हमारा दस लाख रुपया ट्वेंटी लैक्स में ग्रो होगा, फिर उसके तीन साल बाद यानी टोटल छः साल बाद वो फोर्टी लैक्स में ग्रो होगा, फिर उसके छः साल बाद यानी टोटल बारह साल बाद हमारा पैसा एट्टी लैक्स में ग्रो होगा, और फिर चौबीस साल बाद वो वन पॉइंट सिक्स करोड़ में ग्रो होगा। तो तीस साल में ये दो करोड़ के आसपास होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पे मेजोरिटी लोग गलती कर देते, क्योंकि अगर आपका पैसा हर तीन साल में डबल हो रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके तीन साल बाद यानी नौ साल बाद ही आपका कैपिटल एट्टी लैक्स में ग्रो हो जाएगा, और फिर बारह साल बाद ही ये वन पॉइंट सिक्स करोड़ में ग्रो हो चुका होगा, फिर पंद्रह साल बाद ये थ्री पॉइंट टू करोड़ का होगा। अब दोस्तों अगर आपको ये टाइम पे कोई ये बोल दे कि देख दोस्त शुरुआत के पंद्रह साल में तूने थ्री पॉइंट टू करोड़ जमा किए, लेकिन अगले पंद्रह साल में तू नाइन्टी नाइन करोड़ जमा करने वाला है, तो कोई भी इंसान इस बात का यकीन करेगा ही नहीं। लेकिन यही compounding का मैजिक है, क्योंकि अठारह साल के बाद आपकी वेल्थ होगी सिक्स पॉइंट फोर करोड़ की, फिर इक्कीस साल के बाद आपकी वेल्थ होगी ट्वेल्व पॉइंट एट करोड़ की, फिर चौबीस साल के बाद ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्स करोड़, फिर सत्ताईस साल के बाद फिफ्टी वन पॉइंट टू करोड़, और फिर तीस साल बाद आपकी वेल्थ होगी सौ करोड़ के ऊपर। और इसीलिए आइंस्टाइन ने इस compounding के power को आठवां अजूबा कहा था, जिसको समझ आता है सिर्फ वो ही कमा पाते हैं। लेकिन दोस्तों ये सब सुनने में काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन जब हम रियलिटी की बात करते हैं तो ग्राफ इतना स्मूथली ऊपर जाता नहीं है। तो एक कॉमन क्वेश्चन मुझे बहुत लोग पूछते हैं कि सर स्टॉक्स में हमारा पैसा मार्केट के हिसाब से ऊपर और नीचे होता है, तो इसमें compounding कैसे काम कर सकता है? क्योंकि थियोरी में हमें compounding का ग्राफ ऐसा दिखाया जाता है, लेकिन प्रैक्टिकल में तो कुछ भी हो सकता है। कभी-कभी मार्केट क्रैश भी होता है तो हमारा पूरा पैसा डूब भी तो सकता है। तो दोस्तों आप लोगों से मैं एक सिंपल सवाल पूछता हूँ कि अगर आप लोगों को पता चल जाए कि कोई इन्वेस्टमेंट से आपको फिक्स्ड पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलने ही वाला है, तो लोग एफडी में और दूसरी पॉलिसी में invest करेंगे ही क्यों? तो इसीलिए जिन लोगों को stock market की नॉलेज नहीं होती है तो वो डायरेक्टली मना कर देते हैं कि यार कौन इतना रिस्क लेगा, क्या पता फ्यूचर में क्या होगा। और यहीं पे मेजॉरिटी बैंक्स और इंश्योरेंस वाले उनको कोई पॉलिसी सेल कर देते फिक्स्ड और सेफ रिटर्न के नाम पे, जिससे एक्चुअली में लोग सेविंग्स कर करके थक जाते, लेकिन उसके बाद भी वो अमीर बनना तो दूर अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मेंटेन भी नहीं कर पाते। इस चीज़ को हम थोड़ी देर में एकदम डिटेल में एनालाइज करने वाले हैं। लेकिन जिनकी फाइनेंशियल नॉलेज स्ट्रांग होती है तो उनको एक चीज़ पता होती है कि लॉन्ग टर्म में जब आप किसी अच्छी कंपनी में invest करते हो तो उसका stock प्राइस चाहे कितना भी फ्लक्चुएट हो जाए, वो लॉन्ग टर्म में ऊपर ही जाएगा। और अगर आपके पोर्टफोलियो में सिर्फ एक कंपनी सक्सेसफुल होती है और बाकी सारी फेल हो जाती है तो भी आप बहुत अच्छा रिटर्न कमा सकते हो और अमीर बन सकते हो। इस चीज़ को भी हम वीडियो के लास्ट पार्ट में एकदम डिटेल में समझेंगे। तो इसीलिए कम से कम बुरी से बुरी हालत में भी अगर आप किसी इंडेक्स फंड में भी invest करते हो तो आपको इन्फ्लेशन से अच्छा रिटर्न्स तो मिल ही जाना चाहिए।
अब दोस्तों, मैंने ये इन्फ्लेशन वर्ड इसीलिए यूज़ किया क्योंकि मेजोरिटी लोग इसको पूरी तरह इग्नोर कर देते और यही सबसे बड़ा वेल्थ डिस्ट्रॉयर होता है। 1985 में एक किलो गेहूँ एक रुपया पच्चीस पैसे में मिलता था और फिर महंगाई की वजह से धीरे धीरे करके इसका प्राइस बढ़ता गया। हर साल ये पाँच पैसा, दस पैसा ऐसा बढ़ बढ़ के 2005 तक ये पाँच रुपीज़ पर किलो हो गया। लेकिन फिर 2010 में ये डायरेक्टली टेन रुपीज़ पर किलो हो गया। मतलब 20 साल में 1985 से 2005 तक ये सिर्फ चार रुपये इंक्रीज हुआ, लेकिन 2005 से 2010 तक ये डायरेक्टली पाँच रुपये इंक्रीज हुआ और फिर 2015 में ये डायरेक्टली ट्वेंटी रुपीज़ पर किलो का हो गया। मतलब ये वाले पाँच साल में डायरेक्टली टेन रुपीज़ का इंक्रीज। और अभी आपको पता होगा एक किलो गेहूँ कम से कम तीस से चालीस रुपये के आसपास मिलता है और कुछ जगह पे पचास से साठ रुपये का भी मिलता है। तो अगर आज इसका प्राइस इंक्रीज होता है तो ये चालीस रुपये पे पाँच पैसा और दस पैसा इंक्रीज नहीं होगा। कोई भी दुकानदार इसका प्राइस इतने छोटे अमाउंट से इंक्रीज नहीं करेगा। वो दुकानदार डायरेक्टली दो रुपया या पाँच रुपया इंक्रीज करेगा। और फ्यूचर में जब इसका प्राइस सौ रुपये का होगा, अब कुछ लोग कहेंगे कि गेहूँ इतना महंगा कैसे हो सकता है, और बहुत सारे लोग ऐसी बढ़ती महंगाई से डरने भी लगते और दुकानदार से फाइट करते। लेकिन अगर हम इस इन्फ्लेशन के रेट को कैलकुलेट करेंगे तो ये 1985 से अभी तक आप देख सकते हो 10% के रेट से इंक्रीज होता आ रहा है। मतलब इंडिया में महंगाई 10% के रेट से हर साल बढ़ रही है, जो एक छोटा नंबर नहीं है। गवर्नमेंट के ऑफिशियल रिकॉर्ड के हिसाब से इंडिया का इन्फ्लेशन 7.7% के रेट से इंक्रीज हो रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से एक्चुअल इन्फ्लेशन 10% के आसपास ही है, जिसका मतलब ये है कि सिर्फ अगले पाँच छः साल में ही एक किलो गेहूं का प्राइस सौ रुपये का हो जाएगा। और जब ऐसा होगा तो इसका प्राइस दो रुपया और पाँच रुपया इंक्रीज नहीं होगा, फिर ये डायरेक्टली दस या बीस रुपया इंक्रीज होगा। तो जो भी प्राइस इंक्रीज होते वो हमेशा परसेंटेज के हिसाब से होते, compounding के power से। तो चाहे आप इस compounding के power को समझो या मत समझो, लेकिन ये हमेशा आपके खिलाफ काम करता रहेगा। और इसीलिए अगर आप सिर्फ सेविंग्स करते हो तो फ्यूचर में आपको बहुत स्ट्रगल करना पड़ सकता है। और अगर आप कोई भी ऐसी जगह invest करते हो जहां आपको टेन परसेंट से कम रिटर्न मिलता है तो वो एक बहुत ही बुरा इन्वेस्टमेंट है। क्योंकि मैं कुछ ऐसे एल्डर लोगों को जानता हूँ जिनको पंद्रह सौ और अठारह सौ रुपये की सालाना पेंशन मिलती है, जिससे फ़िलहाल उनके एक दिन का होटल में खाने का बिल कवर होता है, लेकिन एक ज़माने में उनका इससे पूरे साल का एक्सपेंस कवर होता था। क्योंकि इन्होंने ऐसे इन्वेस्टमेंट चुने जो वो टाइम पे एकदम अच्छे और सेफ लगते थे, लेकिन जैसे जैसे टाइम निकलता गया तो इनके इन्वेस्टमेंट्स इतने खास रेट से ग्रो नहीं हुए और महंगाई ज़्यादा बढ़ गई। और फिर कुछ इनोसेंट लोग ऐसे भी होते जो इसके ऊपर लोन ले लेते, मतलब टेन परसेंट के रेट से तो महंगाई बढ़ती है और उस पर आठ दस परसेंट एक्स्ट्रा वो बैंक को interest में पे करते। तो ऐसे लोगों को देखकर आपको सरप्राइज होने की ज़रूरत नहीं है कि वो लोग हमेशा पैसों को लेकर इतने परेशान क्यों रहते। लेकिन compounding के अगेंस्ट जाने के बारे में हम किसी और दिन एकदम डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल हम ये समझते कि जो लोग हमें इन्वेस्टमेंट की सर्विस प्रोवाइड करते, यानी ये बैंकर्स और brokers, वो आपसे ये अमीर बनने के राज छुपा कैसे लेते। लेकिन उससे पहले हम ये समझते कि ये इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री काम कैसे करती है। तो दोस्तों, इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री के दो साइड्स होते हैं। एक होती है बाय साइड, यानी बैंक्स और इंश्योरेंस कंपनीज। इनको ज़्यादा प्रॉफिट तब मिलता है जब आप इनके पास ज़्यादा पैसा जमा करते हो या इनकी पॉलिसी बाय करते हो।
फिर दूसरी होती है सेल साइड यानी ब्रोकरेज इंडस्ट्री। इनको ज़्यादा प्रॉफिट तब मिलता है जब आप ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हो, मतलब जब आप shares खरीद के उसे बेचते हो तब। तो सबसे पहले हम इस बाय साइड की बात करते हैं। अब दोस्तों, एक आदमी ने मुझे रिसेंटली एक ईमेल किया कि सर मुझे अपनी बैंक से एक गारंटीड इनकम वाली पॉलिसी मिल रही है जहां मुझे हर साल सिर्फ 2.4 लाख रुपीस invest करना है 6 साल तक, फिर मुझे 20 साल के बाद 50 लाख रुपए मिलेगा। तो सर आप मुझे बताएं कि इस पॉलिसी में क्या बुरा है। तो दोस्तों, जब भी आपको कोई ऐसी पॉलिसी मिलती है तो आपको हमेशा उसका कंपाउंडेड रिटर्न चेक करना चाहिए कि आपका पैसा कितने परसेंट के रेट से ग्रो हो रहा है, और ये चीज़ आपको खुद चेक करना चाहिए, उनके लिखे हुए पैम्पलेट के भरोसे पे नहीं रहना चाहिए। और ये चीज़ चेक करना काफ़ी सिंपल है। उसके लिए आपको एक्सेल में जाके आईआरआर यानी इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न का सिंपल फॉर्मूला डालना है और रिजल्ट आपके सामने होगा। इससे हमें ये पता चलता है कि आपका पैसा कितने परसेंट के रेट से ग्रो हो रहा है। जैसे हमने वीडियो के स्टार्ट में डिस्कस किया कि अगर आपका पैसा 5 साल में डबल हुआ तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको 15% का रिटर्न मिला, और अगर वो 10 साल में डबल हुआ तो ये 7% का रिटर्न होता है। तो ये आईआरआर सबसे यूजफुल तब होता है जब आप कहीं पे मल्टीपल पेमेंट करते हो, जैसे एसआईपी में या ऐसी कोई पॉलिसी में। इसकी ज़्यादा डिटेल्स हम किसी और वीडियो में एकदम डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हो ये स्कीम में आपका पैसा सिर्फ 7.78% के रेट से ग्रो हो रहा है। मतलब फ्यूचर में इस इन्वेस्टमेंट से आपकी अफोर्डेबिलिटी और कम हो जाएगी, क्योंकि जो चीज़ें आप आज खरीद पा रहे हो 50 लाख रुपए से आप फ्यूचर में उतनी भी नहीं खरीद पाओगे, मतलब आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग नीचे गिरेगा। तो इन शॉर्ट ये अमीर बनने की नहीं बल्कि गरीब होने की स्कीम है। अब दोस्तों, अगर आप 50 लैक्स को देखोगे तो नो डाउट ये एक बहुत ही बड़ा अमाउंट लगेगा और आपको लगेगा कि ये पॉलिसी बहुत अच्छी है, लेकिन आपको ये भी देखना चाहिए कि ये आपको 20 साल बाद मिलेगा। अगर आप ये सेम अमाउंट किसी सिंपल से इंडेक्स फंड में invest करते हो जिससे आपको 15% का रिटर्न मिलता है, तो आप देख सकते हो वो सेम अमाउंट उसी पीरियड में 1.7 करोड़ में ग्रो होता है। और इसीलिए ऐसी पॉलिसीज़ की काफ़ी ज़्यादा एडवर्टाइजिंग होती है और एजेंट्स को अच्छे कमीशन दिए जाते हैं। और अगर आपको 15% की जगह पर 13% भी रिटर्न मिलता है तो भी आप अच्छी खासी वेल्थ क्रिएट कर लोगे। फिर दोस्तों दूसरे आते हैं सेल साइड वाले यानी brokers. अब दोस्तों जो लोग हिम्मत करके stock market में एंटर भी कर लेते हैं तो उनको एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, क्योंकि जब भी आप किसी ब्रोकर की सर्विस के लिए साइन अप करते हो तो वो आपको कोई एडिशनल सर्विस फ्री में प्रोवाइड करते हैं। ट्रेडिंग करने के लिए ट्रेनिंग देंगे या मार्केट के अपडेट्स प्रोवाइड करेंगे ईमेल और वीडियोस के थ्रू, और कुछ brokers तो आपको डेली कॉल्स प्रोवाइड करेंगे कि आपको कौन से स्टॉक्स बाय और सेल करने चाहिए। तो लोग खुशी-खुशी ये सब चीज़ें एक्सेप्ट कर लेते हैं क्योंकि फ्री का पैसा किसको पसंद नहीं है। लेकिन जब आप किसी भी सक्सेसफुल इन्वेस्टर की हिस्ट्री पढ़ोगे जिन्होंने एक्चुअली में stock market से अच्छा पैसा कमाया है और उनके इंटरव्यूज सुनोगे तो वो हमेशा long term buy and hold he recommend करेंगे कि stock market is a device to transfer money from impatient to patient, यानी जो पेशेंटली invest करेंगे वो पैसा बनाएंगे और जो बार बार बाय एंड सेल करेंगे वो गंवाएंगे।
लेकिन अगर सब लोग ऐसा पेशेंटली invest करने लगेंगे तो इन ब्रोकर्स का पैसा बनेगा कैसे? तो इसका मतलब काफ़ी सिंपल है, अगर ब्रोकर आपको अमीर बनने देगा तो वो खुद भूखा मरेगा। तो इस कॉन्फ्लिक्ट ऑफ interest की वजह से आपको समझ जाना चाहिए कि ब्रोकर्स आपको उनकी फ्री सर्विस में क्या रिकमेंड करेंगे। वो एकदम स्मूथली आपको कोई एक्स्ट्रा सर्विस प्रोवाइड करेंगे, जैसे डेली अलर्ट्स, ईमेल्स, आर्टिकल्स या वीडियोस के थ्रू मार्केट के अपडेट देंगे कि देखो आज मार्केट क्यों ऊपर गया, हमारा एनालिसिस ये है, या ये देखो ये stock आज ऊपर क्यों गया, और आपको लगेगा कि आप कुछ सीख रहे हो। लेकिन एक्चुअली में ये डेली फ्लक्चुएशन कुछ काम के होते नहीं है। तो जो लोग stock market को डिस्कवर कर भी लेते हैं तो उनमें से 99% लोग ट्रेडिंग करते हैं या फिर हमेशा यही पूछते हैं कि कौन सा stock लेना है और उसे कब बेचना है, क्योंकि ये ब्रोकर्स और टीवी न्यूज़ चैनल्स सारे न्यू कमर्स का ब्रेन वॉश कर देते हैं कि stock market से आप सिर्फ और सिर्फ बाइंग एंड सेलिंग करके ही प्रॉफिट कमा सकते हो, और इसीलिए किसी भी stock को 10-20 साल के लिए होल्ड करना लोगों को मजाक लगता है। और इसीलिए वही लोग जो पेशेंटली एफडी में invest करके 10 साल में अपने पैसे डबल करने का वेट करते, उनको stock market से एक ही हफ्ते में पैसा डबल करके चाहिए होता है, क्योंकि उनको लगता है कि यही मार्केट से नॉर्मल एक्सपेक्टेशंस है। और इसीलिए लोग लॉन्ग टर्म के लिए एफडी और ऐसी पॉलिसी में invest करते और शॉर्ट टर्म के लिए stock market में ट्रेडिंग करते, जिससे इन बाय साइड वालों का भी फायदा होता है और सेल साइड वालों का भी फायदा होता है। जबकि एक्चुअली में वेल्थ क्रिएशन के लिए आपको करना चाहिए इसका उल्टा। आपको शॉर्ट टर्म के लिए banks और इंश्योरेंस कंपनीज को यूज़ करना चाहिए और लॉन्ग टर्म के लिए stock में invest करना चाहिए। तो इसीलिए अब हम इस वीडियो के सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट की तरफ आते हैं और ये समझते हैं कि आप इस compounding के power को यूज़ कैसे कर सकते हो अमीर बनने के लिए। तो दोस्तों, एक क्वेश्चन मुझे बहुत लोग पूछते हैं कि सर हम स्टॉक्स में invest तो कर लेंगे, लेकिन बहुत सारी कंपनीज ऐसी भी होती है जो पूरी तरह कंगाल हो जाती है, जैसे सुजलॉन एनर्जी, जेट एयरवेज या वोडाफोन जैसी कंपनीज में अगर हम invest कर ले तो हमारे पूरे पैसे डूब जाएंगे, तो इसमें compounding होगी ही कैसे? तो दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे एकदम एक्सट्रीम केस सिनेरियो लेता हूँ कि मान लो आप छः कंपनीज का पोर्टफोलियो बनाते हो और आप सब में इक्वल अमाउंट invest करते हो, जैसे एक एक लाख रुपया लॉन्ग टर्म के लिए, मतलब आप सिक्स लैक्स invest करते हो, और फिर हम मान लेते हैं कि आपका डिसीजन मेकिंग इतना खराब निकला कि छः में से पाँच कंपनीज बर्बाद हो जाती है और सिर्फ एक कंपनी सर्वाइव करती है, और ये एक कंपनी भी इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल भी नहीं होती है कि आपको 25 से 30 परसेंट का रिटर्न दे दे, ये बस आपको 20 परसेंट का रिटर्न देती है। तो भी आपके 6 लाख के इन्वेस्टमेंट पे, यानी इस पोर्टफोलियो का, ये 13 परसेंट का रिटर्न होता है। और अगर आपकी 6 में से 3 कंपनी सर्वाइव करती है और वही 20 परसेंट के रेट से ग्रो होती है तो आपके पोर्टफोलियो का रिटर्न 17 परसेंट का होता है। मतलब आपके 50 परसेंट डिसीजन रॉन्ग होने के बाद भी आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लोगे, जो कोई भी एफडी, वेल्थ सेविंग प्लान और म्यूचुअल फंड से काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा।
तो investing ही एक ऐसी फील्ड है जहां आप गलत होने के बाद भी बहुत सारा पैसा कमा सकते हो। बस आपको ये पता होना चाहिए कि आपको गलती करनी कहाँ है, क्योंकि जब आपका लॉस होता है तो आपका लॉस उतना ही होगा जितना आपने invest किया था। मतलब पहले वाले केस में छः में से पाँच stock फेल हुए थे तो आपका सिर्फ पाँच लाख रुपए का लॉस होगा। लेकिन जब आपकी कंपनी ग्रो होती है तो उससे आप compounding से अनलिमिटेड प्रॉफिट कमा सकते हो, जैसे पचास गुना, सौ गुना या दो सौ गुना भी, जो बाकी सारे लॉस को रिकवर कर लेता है। और दोस्तों ये भी हो सकता है कि कुछ कंपनीज और अच्छे रेट से ग्रो हो जाए, जैसे पच्चीस या तीस परसेंट के रेट से, या आपकी सारी कंपनीज अच्छा परफॉर्म करे, तब तो आपकी वेल्थ और ज़्यादा स्पीड में ग्रो होगी। क्योंकि यहाँ पे मैं आपको येस बैंक और वोडाफोन जैसी कंपनी में invest करने की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आप थोड़ी सी रिसर्च करके और कॉमन सेंस यूज़ करके अच्छी कंपनीज पिक करते हो तो छः में से पाँच कंपनीज अच्छा परफॉर्म करेगी। लेकिन अगर आप पूरा यूट्यूब और सोशल मीडिया ब्राउज कर लोगे तो भी आपको इन चीज़ों के बारे में कोई बताएगा नहीं। सब यही बोलेंगे कि आपको कौन सा stock लेना है और उसे कब बेचना है। जैसे राकेश झुनझुनवाला ने कौन सा stock बाई किया और कौन सा सेल किया, सब यही पता लगाने की कोशिश करते हैं। लेकिन उनकी वेल्थ का सबसे बड़ा हिस्सा लॉन्ग टर्म investing से आया है। उन्होंने टाइटन कंपनी में 2003 में invest किया था जब इसका प्राइस तीन रुपये का था। ये चीज़ आप सबने सुनी होगी। और आज इस कंपनी का शेयर प्राइस दो हज़ार रुपये के भी ऊपर है। तो ये उनके इन्वेस्टमेंट पे 800 गुना रिटर्न होता है। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये stock आज एक दिन में ढाई परसेंट ऊपर गया है, मतलब सिक्सटी रुपीज़ ऊपर गया है। तो शॉर्ट टर्म में अगर आप दुनिया की सबसे बेस्ट ट्रेडिंग टेक्निक से तीन रुपये को साठ रुपये में ग्रो करना चाहोगे पूरे एक साल में भी, तो भी आप नहीं कर पाओगे। लेकिन यहाँ पे ये बीस गुना ग्रो हुआ है सिर्फ एक दिन में। तो दोस्तों यही सीक्रेट है compounding का stock market में। जो इसे समझता है वो इसका फ़ायदा उठाता है, और जो इसे नहीं समझते वो ज़िंदगी भर इसे पे करते रहते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने ज़रूर मिला होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपसे कोई ऐसे वैल्यूएबल वीडियोस मिस ना हो जाए। अगर आपको स्टॉक्स में invest करने के लिए डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन की लिंक पे क्लिक करके फ्री में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो और घर बैठे बैठे अपने इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हो। और अगर आपको कुछ क्वेश्चंस है या कोई नेक्स्ट टॉपिक की सजेशन है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ, हम आने वाले वीडियोस में उसे कवर करेंगे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ और उनको भी एजुकेट करो कि एक्चुअल इन्वेस्टमेंट होता क्या है और उससे वेल्थ क्रिएट होती कैसे है। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करो। आपका वैल्यूएबल टाइम देने के लिए thank you and good bye.